सभी विद्यार्थियों को नमस्कार। साथियों, यदि आप लोगों ने APPRENTICESHIP कर रखी है, चाहे आप लोग कोई सी ट्रेड के स्टूडेंट हो आईटीआई से, तो अब सरकार ने आप लोगों का नियम बना दिया है कि जो APPRENTICESHIP का जो आप लोगों का समय है उसे EXPERIENCE में आप लोगों का काउंट किया जाएगा। बिल्कुल ही डिपार्टमेंट की तरफ से ऑफिशियल आप लोगों का लेटर आ रहा है। तो बहुत से डिपार्टमेंट होते हैं जहां आईटीआई से आप लोग अप्लाई करते हो गवर्नमेंट जॉब की, लेकिन उसमें एक वर्ष या दो वर्ष का आप लोगों का अनुभव प्रमाण पत्र, EXPERIENCE, वर्क EXPERIENCE मान लिया जाता है। तो जिन स्टूडेंट्स ने आईटीआई प्लस APPRENTICESHIP कर रखी है तो उनका एक साल का सॉलिड EXPERIENCE आप लोगों का माना जाएगा। तो देखो, सबसे पहले तो आप लोगों का जो आपका ministry of skill development and entrepreneurship है, APPRENTICESHIP training division new Delhi में 19 फरवरी 2024 को साथियों जितने भी आप लोगों के गवर्नमेंट आईटीआई हैं, यानी कि स्टेट को, स्टेट गवर्नमेंट को ये चीज़ भेजी गई है। और आप लोगों का क्या बोला, all the state UT governments, state public sector undertaking. तो ये बोला गया है कि consideration of duration of APPRENTICESHIP training undergone by IT passed candidate and having national APPRENTICESHIP certificate in designated trade at age work experience regarding. तो दिल्ली सरकार की तरफ से सभी स्टेट गवर्नमेंट को ये चीज़ आपकी भेजी गई है। उसके बाद में साथियों अपनी जो स्टेट गवर्नमेंट है राजस्थान की, है ना, वो सभी स्टेट में आप लोगों की भेजी गई होगी। तो वो आप लोगों का 21 फरवरी 2024 को सभी जितने भी आप लोगों के राजस्थान के जिले हैं उनमें जो आपकी गवर्नमेंट आईटीआई है या फिर प्राइवेट आईटीआई है, उनका, उनको ये नोटिस आप लोगों का भेजा गया है। और इसमें ये उपनिदेशक सहायक शिक्षुकता सलाहकार औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान राजस्थान के समस्त जिले, राजस्थान के समस्त जिलों को ये चीज़ लिखी गई है। भाई आईटीआई कॉलेज में अगर वो वहाँ ये, अ, इंफॉर्मेशन नोटिस बोर्ड पे लगाते हैं तो बच्चों में उत्साह रहेगा कि हाँ यार वर्क EXPERIENCE में ये चीज़ आप लोगों की शामिल मानी जाएगी, APPRENTICESHIP मैंने कर रखी है या फिर कोई करने की आप लोगों का सोचेगा। अब APPRENTICESHIP करने के लिए अलग-अलग डिपार्टमेंटों में आप लोगों का नोटिफिकेशन निकलता है। मिनिमम एज क्राइटेरिया रहता है कि आप 14 साल के होने ही चाहिए, उससे पहले आप लोगों की आईटीआई भी कंप्लीट होनी चाहिए। तो आगे अगर अपन लोग बात करें, ये बोला गया है कि आईटीआई उत्तीर्ण डेजिग्नेटेड ट्रेड, मतलब कोई भी ट्रेड से संबंधित कि प्रशिक्षण अवधि को कार्य अनुभव के रूप में माना जाए। ये आप लोगों का लेटर लिखा हुआ था, ये दिल्ली की तरफ से आया था। इसके रिगार्डिंग समस्त जिले, जिलों की आईटी कॉलेज को ये भेजा गया है। महोदय, उप शासन सचिव कौशल विकास एवं उद्यमिता, उद्यमिता मंत्रालय भारत सरकार नई दिल्ली के संदर्भित पत्र द्वारा अवगत करवाया गया है कि आईटीआई उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को APPRENTICESHIP रूल उन्नीस सौ बानवे में शेड्यूल फर्स्ट में एक वर्ष या एक वर्ष से अधिक अवधि के नामित व्यवसाय में नेशनल APRENTICESHIP सर्टिफिकेट धारक को एक वर्ष का कार्य अनुभव के रूप में रोजगार के लिए केंद्र राज्य सरकार के विभाग विभागों प्रतिष्ठानों में मान्यता दी गई है। यह मान्यता आदेश प्रसारित होने की दिनांक 19 फरवरी से लागू है। मतलब ये चीज़ आप लोगों की लागू कर दी गई है। अगर मान लीजिए इस इस चीज़ का आप लोग प्रिंट निकाल लेते हैं और कई डिपार्टमेंटों में जाओगे आप लोग, नौकरी लग जाएगी, और फिर वो लोग ये कहते हैं कि नहीं भैया हम लोग APRENTICESHIP का, हालाँकि उनको ये पहले जानकारी चाहिए, लेकिन डीवी के टाइम में आपके बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो ऐसे नोटिसों से आप लोगों के नहीं होते, पाँच सात लोगों का पैनल होता है। तो मैं आपको ये राय देना चाहूँगा कि इस लेटर को आप लोग प्रिंट आउट के रूप में अपने पास रखें तो ज़रूर आप लोगों के लिए एक सहूलियत हो सकती है अगर कोई बंदा इस चीज़ को मानने के लिए तैयार नहीं हो सकता है। मैं भी हो सकता हो ऐसा हो, हालाँकि ये सारी चीज़ें सारी जगह हो रही है, लेकिन मैं ही कह रहा हूँ कि भाई आप लोगों के पूरे लोग हैं पैनल पे बैठे हुए हैं, उनको नई आइडिया है। तो मैं ये SUCCESS CENTRE SIKAR Telegram में ये पीडीएफ आप लोगों को उपलब्ध करवा रहा हूँ। टेलीग्राम में जाकर आप लोग SUCCESS CENTRE SIKAR लिखें और ये टेलीग्राम में ये पीडीएफ आप लोग डाउनलोड करके आप इसको अपने पास में प्रिंट आउट करवा के रख सकते हैं। फ्यूचर में आप लोगों के काम आ सकती है कि भाई APRENTICESHIP है वो भी EXPERIENCE में आप लोगों का काउंट होगा। तो ये चीज़ आप लोगों की बोली गई है, चाहे आपका स्टूडेंट IT में भाई प्राइवेट को भी बोली गई है और निजी यानी कि राजकीय यानी कि गवर्नमेंट को भी बोली गई है और निजी को भी बोली गई है। तो इस सभी चीज़ के लिए लिखा गया है 21 फरवरी को आप लोगों को। ठीक है भाई, तो ये आप लोगों की सूचना थी। आप सभी विद्यार्थियों को बहुत बहुत धन्यवाद।